आप हमारे चैनल TutorialsSpace को B Tech, B E university exam, competitive exam की preparation, Hindi lectures and notes के लिए सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज से चालू करेंगे हम अपना नया सेक्शन जिसका नाम है logic. इससे पहले हमने किया था सेट थ्योरी का कंसेप्ट, ठीक है, पूरा पूरा हमने जितना भी यूनिट के अंदर था निन्यानवे परसेंट टॉपिक हमने कर लिए। अब कंसेप्ट चालू होता है डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के अंदर कि logic का जो सेक्शन है वो करेंगे। कईयों को सिलेबस के अंदर हो सकता है सेट थ्योरी के बाद रिलेशन आता हो या फंक्शन आता हो, बट मैं कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का सिलेबस फॉलो कर रहा हूं जिसके अंदर सेट थ्योरी के बाद आता है logic. तो ऐसी कोई बात नहीं, सिलेबस सबका सेम होता है, बस ऊपर नीचे है। अब इस सेक्शन को शुरू करना है, logic क्या है। बेसिकली अगर आप सिलेबस उठाओगे तो logic आपको बताया नहीं जाता, आपको सीधा logic के अंदर कंसेप्ट आता है, पहला टॉपिक आता है वो होता है प्रपोजिशन। लोग सीधा वहां पे जंप कर जाते हैं और ये कंसेप्ट नहीं बताते कि logic एग्जैक्टली में है क्या। अगर जब तक आपको ये कंसेप्ट नहीं पता होगा जिससे आगे जाके हमारे टॉपिक ड्राइव हुए हैं, तो फिर फायदा ही क्या है उस चीज़ का। दूसरी चीज़, मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, एक मिनट के लिए वीडियो पॉज कर देना मैं क्वेश्चन सुनने के बाद, कि मैं पूछता हूँ आपसे कि logic बताइए, आपकी नज़र में logic क्या है। वीडियो को पॉज करना, एक मिनट के बाद आंसर सोच के मुझे वीडियो चालू करना। तो अब सोचो आंसर आप सोच चुके होंगे। ये चीज़ बताओ कि कई बच्चों ने सोचा होगा logic को कंपेयर किया होगा किससे, जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स डी जिसे हम कहते हैं, बच्चे वहाँ पहुँच गए होंगे और सोच रहे होंगे कि logic सर हमारा वही इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होते हैं जिसके अंदर हम क्या करते हैं, कुछ इनपुट आता है तो उसके बेसिक पे जो logic गेट हमारा होता है हमारा आउटपुट आता है आ जाता है। जैसे logic के अंदर हमारे पास एंड, और, नॉट, ऐसे एक्सोर, बदल कितने सारे होते हैं सर। तो भाई ये आंसर बिल्कुल गलत है। मैं आपको logic गेट नहीं पूछ रहा, मैं पूछ रहा हूँ भाई मुझे सिंपल ये बताओ डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के अंदर logic ये वर्ड क्या कहता है, बस मुझे ये बता दो। मुझे ना डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स से मतलब, ना तुम्हारे एंड और नॉट से मतलब, सिंपल बताओ logic क्या है। इंटरव्यू के अंदर बहुत बार पूछा जाता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये कि logic बताओ। तो चलो दोस्तों इस कंसेप्ट को समझते हैं, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। logic की बात कर रहे हैं, logic है क्या, इसको बताने से पहले कुछ चीजें समझ, कुछ स्टोरी, अच्छा एंटरटेनिंग सेशन बनेगा। दो बहुत आ, दो औरतें बातें कर रही है, कह रही है कि सामने वाली पड़ोसन ने गाड़ी ले ली है, तो दूसरी बोली हाँ उसका पति कमाता है, बहुत अच्छा बिजनेस है।
तो लेगी लेगी गाड़ी क्यों नहीं लेगी, तो लेनी बनती है, बहुत अच्छी गाड़ी ली है। अब यहीं पे रुक जाता हूँ मैं इनकी गॉसिप पे। और हमने क्या कहा, एक औरत बोल रही है कि सामने वाली औरत ने गाड़ी ले ली है, पड़ोसी ने गाड़ी ले ली है। दूसरी औरत क्या बोल रही है कि भाई क्यों नहीं लेगी, बिजनेस अच्छा चल रहा है, कमा रहा है उसका पति, तो गाड़ी तो ले ही लेगी। अब एक चीज सोचो, दो औरतें बातें कर रही थी, मतलब कुछ बातें हमारे पास आई, मतलब कुछ लाइंस हमारे पास आई, कुछ टॉक्स हमारे पास आई। उन बातों को देख के सुनकर हम एक कंक्लूजन पे पहुंच गए, क्या कि उसका पति अच्छा कमाता है, उसका बिजनेस अच्छा चलता है, तो वो गाड़ी ले सकती है। कंक्लूजन क्या था, वो गाड़ी ले सकती है। हमारे क्वेश्चन क्या थे, हमारा क्वेश्चन की लाइंस क्या थी कि उसका पति अच्छा कमाता है और वो अच्छा बिजनेस करता है, तो कंक्लूजन पे पहुंचे कि वो गाड़ी ले सकती है। समझे बात? तो logic भी दोस्तों हमारा यही होता है कि किसी बातों को देख के, किसी ओपिनियन को, किसी आइडियाज को, किसी स्टेटमेंट को देख के हम किसी कंक्लूजन का रिजल्ट निकाल लेते हैं कि हाँ भाई ये जो बातें कह रही है इससे ये जो कंक्लूजन निकला है वो सही है या नहीं। इसी को क्या कहा गया, logic. हमने थोड़ा सा क्या किया, अपना दिमाग लड़ाया, उसकी बातों को सुना, कुछ स्टेटमेंट्स को देखा, सुना, समझा कि हाँ भाई अगर अच्छा कमाता ये बात ठीक है तो वाकई में वो बंदा गाड़ी ले सकता है, ये बात भी ठीक होगी। तो logic मेरा क्या हुआ बेसिकली, यहाँ पे हमने क्या देखा, स्टडी करी रीजनिंग्स की। किस चीज़ की रीजनिंग्स की, फॉर्मल स्टडी जो हमारी होती है, रीजनिंग होती है कि बेसिकली हमने क्या देखा कि जो स्टेटमेंट हमें दी गई है बेसिकली वो हमारी वैलिड है या नहीं। हमने कुछ अपने लॉज लगाए logic के अंदर, अलग अलग तरीके से कंसेप्ट को सोचा जाता है। तो logic के कुछ कंसेप्ट्स होते हैं, कुछ लॉज होते हैं। हमने जो बातें हमारे सामने हैं, हमने अपने लॉज उसके अंदर पुट कर देने हैं। पुट करने के बाद हमारे पास जो रिजल्ट आता है, हम उस लॉ के हिसाब से कहते हैं कि हाँ भाई ये जो कंक्लूजन आपने निकाला है, रिजल्ट निकाला है, वो ठीक है या गलत है। लॉज लगा के डिफरेंट डिफरेंट लॉज होते हैं। तो बेसिकली अगर मेरे लिए डेफिनेशन मैंने तीन लिखी है, तो जो मेरे लिए या ये कह लीजिए कि by using the law of logic we arrive at an answer, जिसमें आंसर क्या होता है बेसिकली हम चेक करते हैं कि वो कितना ठीक है, ट्रू है या फॉल्स है। या logic basically study of reasoning है, जिसमें हम चेक करते हैं क्या कि रीजन लगाते हैं, कुछ कंसेप्ट लगाते हैं और देखते हैं कि जो बातें कही जा रही है वो कितनी ट्रू है या फॉल्स है, जिस पे हम कंक्लूजन पे पहुंचे हैं। या जो सबसे बेस्ट जो डेफिनेशन मुझे लगती है, कभी कोई आपको इंटरव्यू में पूछे लिखना पड़े, तो सबसे बेस्ट डेफिनेशन ये है कि logic बेसिकली एक टूल है हमारा। क्या, किस चीज का टूल, जिससे हम सर्च करते हैं क्या, एक आंसर।
logic मेरे लिए क्या है भाई? एक टूल है जिससे मैं क्या करता हूँ, आंसर को सर्च करता हूँ, उसको वेटअप करता हूँ बेसिकली कि वो कितना सही है कितना गलत है, किस बेसिस पे जो मुझे स्टेटमेंट दी जा रही है, जो मुझे आइडियाज बताए जा रहे हैं, बेसिकली क्या जो मुझे कहा जा रहा है, मैं अपने लॉज लगाता हूँ logic के और ये पता करता हूँ कि भाई तू सामने वाला जो कंक्लूजन पे आ रहा है वो सही है या नहीं। जैसे हमारे कोर्ट के अंदर होता है, एक वकील ने क्या बोला, भाई इसने खून किया, दूसरा बोलता है तो शहर में नहीं था, तीसरा बोलता है कि नहीं भाऊजी ये तो शहर में था, तो चौथा बोलता है नहीं था, ये तो अपनी बीवी के साथ घूमने गया हुआ था, चौथा कहता है कि नहीं इसकी बीवी तो ये रही फोटो, उस दिन किसी और के साथ थी, फिर ये बोलता है कि नहीं जी ये तो उसका फ्रेंड है, ये वो, मतलब बातें चल रही है। तो जो जो चीज़ें हमारे पास आती है logic लगाते हैं जज साहब और आखिरी में बोलते हैं कि भाई इन सबूतों के तहत इस बेचारे को सजा दे दी जाए या छोड़ दिया जाए। वो अपने logic लगाते हैं कि कौन कितनी बातों में सच्चाई है। तो वही कंसेप्ट है दोस्तों हमारा logic, कि logic के अंदर हम देखेंगे कि हमारे पास जो डिफरेंट डिफरेंट वेज की जो बातें आती है, हम अपने लॉज लगाएंगे और देखेंगे कि वो बात ट्रू है या फॉल्स है। अब एक चीज़ जरूर मैं आपको बता दूं, हम घुस जाते हैं logic का वर्ड घुस सुन के कहाँ पे, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर। भाई बिल्कुल नहीं, यहां से डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में गया है, इस चीज का याद रखना, डिस्ट्रिक्ट से डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में गया। इसके फंडामेंटल्स, इसके लॉ, इसकी थ्योरीज को उठाया गया और डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, स्विचिंग थ्योरीज, जो भी हमारे गेट्स बने हैं वो सब इसमें आए। वो ये logic का कंसेप्ट यूज करते हैं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले। कभी ये कहे कि कोई डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में यहाँ घुस गया, वो बिल्कुल गलत है। यहाँ से मेरा भाई कंसेप्ट उठ के यहाँ गया, क्योंकि इसके कंसेप्ट ऐसे थे और इसके जो कंसेप्ट हमें चाहिए थे किसी चीज़ के लिए वो मैच करे तो उसको अप्लाई करके देखा गया और वो मतलब फॉलो किए गए। हमारे डिफरेंट डिफरेंट जो इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस बनते हैं, गेट्स बनते, logic गेट्स बनते, गेट्स नहीं logic गेट्स बनते हैं, वो इस कंसेप्ट के बेस पे बनते हैं। तो कभी भी इंटरव्यू में आए या कहीं भी क्लास में पूछा जाए या पेपर में पूछा जाए, सेशनल में पूछा जाए, तो ये दिमाग में लगा लो कि logic बेसिकली एक ऐसा टूल है मेरा जिससे मैं क्या कर सकता हूँ किसी चीज़ के, मतलब किसी चीज़ मतलब ओपिनियन हो किसी का, किसी के स्टेटमेंट्स हो, आइडियाज़ हो, उनको मैं वेटअप कर सकता हूँ, उनको नाप सकता हूँ कि ये सामने वाली चीज़ अब कंक्लूजन पे जो हम पहुँचे वो ट्रू है या फॉल्स है। कैसे? logic के लॉज लगा के। तो दोस्तों ये कंसेप्ट था logic का।
नेक्स्ट टाइम करेंगे हम जो अब चालू होता है सिलेबस के हिसाब से प्रपोजिशन, ठीक है। अब ये सारा सेक्शन थोड़ा सा एंटरटेनिंग रहेगा, मजा आएगा क्योंकि ये इसके कंसेप्ट ही ऐसे हैं। तो बातें करेंगे प्रेपोजिशन पे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करके चैनल सब्सक्राइब कर लेना। और होप अराउंड एक चीज कह दूं, सेक्शन के अंदर अराउंड बीस वीडियो के करीब बनेगी, हो सकता है बाईस बने, हो सकता है सत्रह अठारह बने। वीडियो ज़्यादा बड़ी भी नहीं होगी, ज़्यादा छोटी भी नहीं होगी, अराउंड दस से बारह चौदह मिनट की हुआ करेगी। तो कंसेप्ट बहुत आपके काम आएगा आगे जाके। दूसरी चीज़ मैं कह दूं, सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है, कॉलेज में हो चाहे आप मतलब कॉलेज के अंदर चाहे यूनिवर्सिटी के अंदर बीटेक कर रहे हो, कुछ भी, एक चीज़ जो गलत लगती है आपको बताता हूँ, सारे के सारे लेक्चरर आपको बुक रेफर करते हैं सी एल यू। उसका रीजन बता दूं पहले, वो आपको बुक रेफर क्यों करते हैं, आपका पेपर सेट होता है उसके अंदर से, पेपर सेट होता है, क्वेश्चन उसके अंदर से आते हैं। बट अगर आप पढ़ने बैठोगे तो काला अक्षर भैंस बराबर, समझ में ही नहीं आएगा। जब आपको कंसेप्ट समझ में नहीं आएगा तो दोस्तों आप क्या करोगे उस क्वेश्चन को, मतलब चाट के कहाँ जाओगे। इतने कंसेप्ट ऐसे उसको चाट भी नहीं सकते, कोई थ्योरेटिकल चीज नहीं है, दिमाग से चलने वाली चीज है। तो मैं अपनी तरफ से आपको दो बुक रेफर कर रहा हूँ कि मैंने भी बीटेक के अंदर ये गलती कर दी थी। गलती क्या, हमारे टीचरों ने हमें कहा ये बुक पढ़ो, पेपर इसमें से आता है, और पता नहीं मैं पास कैसे हूँ, साफ सी बात। बट बुक आपको दो बता रहा हूँ, मेरे कहने पे एक परसेंट भी विश्वास हो तो ये दो बुक खरीद के रख लो, जिंदगी में कभी मतलब आगे देना भी मत किसी को। पहली बुक बताता हूँ आपको मैं, डिस्क्रीट मैथमेटिक्स की आपके पास आती है, ये बुक है हमारी शोम सीरीज की, शोम सीरीज की थर्ड एडिशन। आपके पास सिलेबस हो तो शायद ये लिखा होगा, बुक का एग्जैक्टली नाम मुझे नहीं पता कि डिस्क्रीट स्ट्रक्चर है एक डिस्क्रीट मैथमेटिक्स एप्लीकेशन जो भी है, शोम सीरीज की थर्ड एडिशन ले लेना, ठीक है जी। नीचे देख लेना अडेप्टेड बाय, I think किसी इंडियन ऑथर का नाम लिखा होगा, अडेप्टेड बाय सबसे लास्ट में, वो लेना। दूसरी बुक जो आप चाहे एक बार इसको इग्नोर कर लेना, बट इस बुक को इग्नोर मत करना, ये पियर्सन्स वालों की, ऑथर का नाम है बाबू राम। ये सब्जेक्ट पढ़ाने के लिए मैंने अपने ब्रदर कजन से ये बुक मंगवाई थी, बट ये नहीं मिली तो मैंने ये मंगवाई क्योंकि ये पढ़ी थी। बट ये पढ़ के मुझे लगा कि ये बुक हमें पहले क्यों नहीं मिली। बाबू राम बुक है, बाबू राम ऑथर है और पब्लिकेशन है इसका पियर्सन्स।
मैं नेक्स्ट टाइम आपको वो बुक भी दिखाऊंगा, don't worry, मेरे पास रखी है नीचे। तो ये दो बुक है डिस्क्रीट मैथमेटिक्स की, सोम सीरीज और बाबू राम पियर्सन वालों की। अगर एक मिनट एक भी परसेंट विश्वास हो मेरे कहने पे, लाइब्रेरी में जाके खरीदो मत अभी, जहाँ पे भी आप कॉलेज में पढ़ रहे हो लाइब्रेरी में जाके देखो, अगर आपको कंसेप्ट समझ में आने लगे तो प्लीज़ बाय कर लेना या इसको फॉलो करना। सीधी सी बात है, मतलब अपने कंसेप्ट इसमें से लेना वो सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसको समझने के बाद जाना किस पे, अपने सी एल यू के जो भी आपके सिलेबस में आते हैं टॉपिक्स या क्वेश्चन आते हो उसको सॉल्व करना, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक होगा प्रोपोजिशन। जल्दी से आगे बढ़ेंगे इस सीरीज के अंदर, क्योंकि बहुत ज़्यादा सिलेबस है, टारगेट है आपको कम से कम मैं चार यूनिट के अंदर से बीस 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 मतलब अस्सी नंबर का सिलेबस आपको कम से कम करवाऊं, ताकि आप सिलेबस तो हो ही हो, दिमाग कंसेप्ट दिमाग में भी बैठे। तो मिलते हैं अगले ट्यूटोरियल में जल्दी। टेक केयर, बाय, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.